हाई एन वेलकम बैक टू माई चानल मिट्टू एन मुनु चानल तो अच्छो आप लोग कैसे हो तो मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक और नई इंट्रस्टिंग कहानी लेके तो बचो चलो स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करने से पहले मैं यह बोला चाहती आप लोगों के लिए क्या आप लोग कौन कुन मेरे इस वीडियो में न्यू हो तो प्लीज आप लाइक श्राइन सब्सक्राइब जरूर से घर देना तो आपको मेरे सारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे तो चलो बचो बिना देल करते हैं आज की कहानी तो आज की कहानी का नामें लोमडी और अंगूर तो बचो चलो स्टाट करते हैं एक भोकी लोमडी जंगल में इधर इधर घूम रही थी अचानब उसकी नजर पके और रसीले अंगूर की बेल पर पड़ी उसने मन में सोचा ये अंगूर तो बहुत स्वादिश्ट होने चाहिए मैं इने खाऊंगी अंगूर काफी उचाई पर लगे हुए थे लोमडी ने चलांग लगा कर अंगूर तोड़ने की बहुत कोशिश की लेकिन वह उन तब नहीं पहुच पाई वह चलांग लगा लगा कर अंगूर तोड़ने की कोशिश करती रही लेकिन उसे सफल्दां नहीं मिली उसे समझ में आ गया कि अब और प्रयास करना बेकार है, वह अपने आप, आप से बोलने लगी, अरे, मुझे नहीं चाहिए ये अंगूर, ये तो बहुत घटते हैं, दो बच्चों, यहाँ पे लोम्री का विवार क्या कहता है, लोम्री का विवारिया कहता है, कि जब किसी को कोई चीज नहीं मिलती, तो वह उसमें कम्या निकालने लगता है, तो बच्चों, आप लोगोंने इस कहानी से क्या सीखा, तो बच्चों, इस कहानी का मतलब ये है, कि कभी भी कोई चीज अगर आपके पसंदीता हो, और आपको ना मिले, तो उस पे कम्या नहीं निकालने चाहिए, तो बच्चों, जल्दी से मेरे इस चानल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जल्दी से कर दो, तो मिलते हैं आप उसे नेक्स्ट वीडियो में, तिल देन बाई, टेक केर,